Welcome back friends to the GS platform YouTube channel. दोस्तों आज है तेरह जनवरी और तेरह जनवरी की करंट अफेयर में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और अगर आप आज की वीडियो की Pdf को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर Pdf लिंक पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और आप इस Pdf को हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और वीडियो के लास्ट में आपसे करंट अफेयर की क्विज का क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर देखिए अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक करना और फॉलो करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया गया? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें जो राइट आंसर है बारह जनवरी, ऑप्शन यहाँ पर सी सही होगा। तो देखिए पूरे देश में बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है और ये राष्ट्रीय युवा दिवस 2019 स्वामी विवेकानंद की एक सौ छप्पनवीं जयंती है, तो उनकी इस एक सौ छप्पनवीं जयंती के अवसर पर इसको मनाया गया है। मैं आपको बता दूं कि आध्यात्मिकता, अंतर्विश्वास, सद्भाव और आधुनिकीकरण के लिए उनके व्यावहारिक दृष्टिकोण के लिए स्वामी विवेकानंद को जाना जाता है और विवेकानंद को अक्सर भारत के युवाओं के लिए प्रेरणा माना जाता है। और उन्नीस सौ पचासी के बाद से उनकी जयंती को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाई जाती है। और 1902 में महासमाधि प्राप्त करते हुए विवेकानंद का उनतालीस वर्ष की आयु में निधन हो गया था। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि राष्ट्रीय युवा दिवस की बात की गई तो आपको भारत के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट पता होना चाहिए। वर्ष 2020 तक भारत 29 वर्ष की औसत आयु के साथ दुनिया का सबसे युवा देश होने की इसमें उम्मीद है और कामकाजी आयु वर्ग में चौंसठ प्रतिशत आबादी के साथ ये 2030 तक अर्थव्यवस्था में सालाना कम से कम दो प्रतिशत वृद्धि दर हासिल करने में ये युवा आबादी मदद भी करेगी। तो आपका ये फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसरो कब तक अंतरिक्ष में अपना पहला मानवयुक्त मिशन लॉन्च करेगा? तो देखिए यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें जो राइट आंसर है वर्ष 2021 तक, तो ऑप्शन बी सही होगा। तो देखिए इसरो के अध्यक्ष डॉक्टर के सिवान ने घोषणा की है कि इसरो दिसंबर 2021 तक गगनयान मानव मिशन को बाहरी अंतरिक्ष में लॉन्च करने की लक्ष्य को पूरा करने के लिए तैयार है और गगनयान परियोजना के तहत भारत तीन अंतरिक्ष यात्रियों को सात दिनों के लिए बाहरी अंतरिक्ष में भेजने और उन्हें वापस लाने की योजना बना रहा है। और इस साल 332 इसमें लॉन्चिंग की घोषणा की है, जिसमें से महत्वपूर्ण चंद्रमा पर चंद्रयान टू मिशन है जो अप्रैल के मध्य में होगा और जी सैट ट्वेंटी उपग्रह उच्च बैंडविड्थ कनेक्टिविटी के लिए सितंबर अक्टूबर में लॉन्च किया जाएगा। यहाँ पर देखिए इसरो की बात की गई है तो आपको इसरो के बारे में पता होना चाहिए। तो देखिए इसरो का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन और इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह अगस्त सन उन्नीस को, यानी कि 15 अगस्त सन 1969 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय बेंगलुरु में और इसके चेयरमैन है के सिवान। ठीक है, तो आपका सेकंड क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड। हाल ही में जीएसटी की पंजीकरण सीमा कितने लाख रुपए तक बढ़ा दी गई है? तो देखिए यहाँ पर जो चार ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर है चालीस लाख रुपए, ऑप्शन बी सही होगा। तो नई दिल्ली में जीएसटी परिषद की बत्तीसवीं बैठक संपन्न हुई है और कंपोजिशन स्कीम के तहत वार्षिक टर्नओवर की सीमा में एक अप्रैल 2019 से एक दशमलव पाँच पाँच करोड़ रुपए तक इसकी वार्षिक टर्नओवर बढ़ गया है और परिषद ने जीएसटी पंजीकरण की सीमा को 20 लाख से बढ़ाकर 40 लाख रुपए करने का फैसला किया है। और जो करदाता प्रतिवर्ष 50 लाख रुपए तक की सेवा दे रहे हैं उन्हें कंपोजिशन स्कीम के तहत छः प्रतिशत उसमें कर भी लगेगा और परिषद ने कंपोजिशन स्कीम के तहत अनुपालन को आसान बनाने का फैसला भी किया है। यहाँ पर देखिए जीएसटी की बात की गई तो आपको जीएसटी के बारे में पता होना चाहिए। जीएसटी का फुल फॉर्म होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स और ये जो जीएसटी है वो एक जुलाई वर्ष 2017 से लागू हुआ था और ये एक प्रकार का इनडायरेक्ट टैक्स है, यानी कि अप्रत्यक्ष कर है और इसकी ब्रांड एम्बेसडर है अमिताभ बच्चन, राइट। तो आपका थर्ड क्वेश्चन से आपको इतनी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। हाल ही में व्यापार विकास और संवर्धन परिषद यानी कि सीटीडीपी की चौथी बैठक यहाँ कहाँ पर आयोजित की गई है? तो इसका जो राइट आंसर है नई दिल्ली, ऑप्शन डी सही होगा। तो केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग और नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने नई दिल्ली में व्यापार विकास और संवर्धन परिषद सीटीडीपी की चा, चा, चारवीं बैठक की अध्यक्षता की है और इसमें सुरेश प्रभु ने बैठक में बताया कि भारत सरकार ने पहली बार कृषि निर्यात नीति तैयार की है, जिसमें वर्ष 2022 तक भारत की कृषि निर्यात को 60 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक बढ़ाने पर ध्यान केंद्रित किया गया है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि जुलाई 2015 में सीडीडीपी का गठन किया गया था और केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री, राज्य सरकारों के मंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के व्यापार और वाणिज्य मंत्री के प्रभारी मंत्री सीटीपी मंत्रियों के अध्यक्ष माने जाते हैं। यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो सीटीडीपी है ये पूरा केंद्र सरकार के अधीन काम करता है, राइट। तो आपको फोर्थ क्वेश्चन से इतनी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। हाल ही में सू त्सेंग चेंग किस देश के प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ताइवान, ऑप्शन डी सही होगा। तो स्थानीय चुनावों में सत्तारूढ़ डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के भारी नुकसान के बाद कैबिनेट फेरबदल के दौरान ताइवान के राष्ट्रपति त्साई इंग वेंग ने प्रधानमंत्री के रूप में सू त्सेंग चेंग को नियुक्त किया है और सू त्सेंग चेंग 2006 में तत्कालीन राष्ट्रपति तेंग शुई बियान द्वारा नियुक्त एक पूर्व प्रमुख हैं और डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के दो कार्यकाल के अध्यक्ष भी रहे हैं और उनकी नियुक्ति विलियम लाई के व्यापारिक रूप से अपेक्षित इस्तीफे के बाद हुई है, जब त्साई ने 2016 में उनका पदभार भी संभाला था। यहाँ पर देखिए ताइवान की बात की गई है तो आपको ताइवान के बारे में पता होना चाहिए। ताइवान की राजधानी है ताइपेई और यहाँ की मुद्रा है न्यू ताइवान डॉलर, राइट। तो आपको फर्स्ट क्वेश्चन से तो आपको फिफ्थ क्वेश्चन से इतनी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number six, E I U democracy index 2018 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो देखिए यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है बयालीसवां स्थान, तो ऑप्शन ए सही होगा। तो E I U democracy index 2018 के ग्यारहवें संस्करण को इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी किया गया था और इसमें दुनिया के एक सौ सड़सठ देशों में लोकतंत्र की स्थिति का संकलन किया गया था और इस सूची में नॉर्वे सबसे ऊपर है और भारत इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट के वार्षिक ग्लोबल डेमोक्रेसी इंडेक्स पर बयालीसवें स्थान पर आ गया है और ये जो इंडेक्स है वो 2006 में शुरू किया गया था। यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि लोकतंत्र सूचकांक 2018 में जो शीर्ष तीन देश हैं उनके नाम है, पहले पर है नॉर्वे, दूसरी पर है आइसलैंड और तीसरे पर है स्वीडन। इस पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे, पहले पर नॉर्वे है, दूसरे पर आइसलैंड है, तीसरे पर स्वीडन है, जबकि इसमें भारत का स्थान बयालीसवां है, राइट। तो आपका सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, national stock exchange of India limited के अध्यक्ष पद से हाल ही में किसने इस्तीफा दे दिया है? तो इसका जो राइट आंसर है अशोक चावला, ऑप्शन ए सही होगा। तो अशोक चावला ने हाल ही में कानूनी घटनाक्रमों की अंडर में national stock exchange of India limited NSE के अध्यक्ष के रूप में तत्काल प्रभाव से इस्तीफा दे दिया है। और चावला का इस्तीफा उस दिन आया जब केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई ने दिल्ली की एक विशेष अदालत को बताया कि उसने एयरसेल मैक्सिस मामले में उसकी और चार अन्य पूर्व नौकरशाहों के खिलाफ आरोप दायर करने से संबंधित मंत्रालयों की मंजूरी ले ली है। यहाँ पर देखिए एनएसई की बात की तो आपको पता होना चाहिए इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज और इसका गठन सन उन्नीस सौ पचानवे यानी कि 1995 में इसका गठन किया गया था, राइट। तो आपका सेवेंथ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में ब्रह्मदत्त को किस बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है यस बैंक, ऑप्शन बी सही होगा। तो यस बैंक भारत का चौथा सबसे बड़ा निजी बैंक है और इस निजी बैंक का जो कार्यकाल है जिसमें 4 जुलाई 2020 तक ब्रह्मदत्त को गैर कार्यकारी अंशकालिक अध्यक्ष नियुक्त करने की घोषणा की गई है और वो वर्तमान में नामांकन और पारिश्रमिक समिति के अध्यक्ष भी हैं। ब्रह्मदत्त स्वतंत्र निदेशक के रूप में जुलाई 2013 से यस बैंक के बोर्ड में है और पिछले साढ़े पाँच वर्षों में बोर्ड की लगभग सभी उप समितियों में उन्होंने योगदान दिया है। यहाँ पर देखिए यस बैंक की बात की गई तो आपको पता होना चाहिए यस बैंक का जो मुख्यालय है वो है मुंबई में और सीईओ है राणा कपूर और R Chandrasekhar Yes bank limited के एक स्वतंत्र निदेशक ने हाल ही में इस्तीफा दे दिया था। ठीक है, तो आपका एट्थ क्वेश्चन से आपको इतनी इंफॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किस राज्य में फिश फेस्टिवल शुरू हुआ है? तो देखिए यहाँ पर जो चार ऑप्शन दिए गए इनमें जो राइट आंसर है पश्चिम बंगाल, ऑप्शन सी सही होगा। तो तीन दिवसीय बंगाल फिश फेस्टिवल 2019 का उद्घाटन 11 जनवरी 2019 को कोलकाता में किया गया है और इस उत्सव का आयोजन पश्चिम बंगाल के मत्स्य विभाग द्वारा किया जाता है और इस उत्सव का उद्देश्य मत्स्य पालन के क्षेत्र में राज्य सरकार की उपलब्धि से जनता को अवगत कराना है। और ये उत्सव उन नीतियों को प्रदर्शित करने के लिए एक मंच प्रदान करता है जिन्होंने मछली उत्पादन में सुधार में मदद की है। यहाँ पर देखिए पश्चिम बंगाल की बात की गई है तो आपको पता होना चाहिए पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, वहाँ की सीएम है ममता बनर्जी और गवर्नर है केसरीनाथ त्रिपाठी। और पश्चिम बंगाल की लोकसभा से बयालीस सीटें हैं, राज्यसभा से सोलह सीटें हैं और वहाँ की विधानसभा में कुल दो सौ चौरानवे सीटें आती हैं। तो आपको नाइन्थ क्वेश्चन से इतनी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, किस राज्य में हाल ही में अमा घरे एलईडी योजना शुरू की गई है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है ओडिशा, ऑप्शन सी सही होगा। तो ओडिशा सरकार ने 11 जनवरी 2019 को अमा घरे एलईडी योजना शुरू की है और इस योजना के तहत राज्य में लगभग पचानवे लाख परिवारों को चार एलईडी बल्ब प्रत्येक में निःशुल्क मिलेंगे और राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम यानी कि एनएफएसए और राज्य खाद्य सुरक्षा योजना एसएफएससी के तहत पंजीकृत लाभार्थियों को एलईडी बल्ब जो कि 9 वाट के होंगे वितरित किए जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए उड़ीसा की बात की गई तो आपको पता होना चाहिए उड़ीसा राज्य की राजधानी भुवनेश्वर, यहाँ के सीएम है नवीन पटनायक और गवर्नर है गणेशी लाल। और यहाँ की लोकसभा से 21 सीटें हैं, राज्यसभा से 10 सीटें हैं, विधानसभा में एक सौ सैंतालीस सीटें आती हैं। यहाँ की जो इसका जो प्राचीन नाम है वो है कलिंग और इस राज्य की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1936 को। इस राज्य में ही हीराकुंड बांध है, चिल्का झील है, शास्त्रीय नृत्य यहाँ का है ओडिसी और यहीं पर भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान भी है। तो आपको टेंथ क्वेश्चन से इतनी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर है जयदीप गोविंद, ऑप्शन ए सही होगा। तो भारत सरकार ने जयदीप गोविंद को 11 जनवरी 2019 को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग यानी कि एनएचआरसी का महासचिव नियुक्त किया है और वो मध्य प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं और वर्तमान में वो ग्रामीण विकास मंत्रालय में विशेष सचिव और वित्तीय सलाहकार हैं। सेवानिवृत्त न्याय न्यायमूर्ति एच एल दत्तू एनएचआरसी के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। राइट, तो आपको इलेवेंथ क्वेश्चन से इतनी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। हाल ही में राष्ट्रीय मानवा मानवाधिकार आयोग के जो महासचिव बने हैं वो बने हैं जयदीप गोविंद, तो ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सुषमा स्वराज हाल ही में किस देश की यात्रा में रवाना हुई हैं? तो इसका जो राइट आंसर है उज्बेकिस्तान, ऑप्शन डी सही होगा। तो विदेश मंत्री सुषमा स्वराज 12 जनवरी 2019 को अपनी दो दिवसीय यात्रा उज्बेकिस्तान में शुरू करेंगी और वो उज्बेकिस्तान के समरकंद में पहली भारत मध्य एशिया वार्ता में भी भाग लेंगी। वो उज्बेकिस्तान के विदेश मंत्री अब्दुल अजीज कामिलोव के साथ संवाद की सह अध्यक्षता भी करेंगी और अफगानिस्तान के विदेश मंत्री एक विशेष आमंत्रित के रूप में वहां पर वार्ता में भी भाग लेंगी। यहाँ पर देखिए उज्बेकिस्तान की बात की गई तो आपको पता होना चाहिए उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद और वहाँ की मुद्रा है उज्बेकिस्तानी सोम, राइट। तो आपको ट्वेल्थ क्वेश्चन से इतनी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। नेक्स्ट देखते हैं कल की क्विज का आंसर। तो कल आपसे पूछा गया था वर्ष 2018।
में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने? तो इसका आंसर हो जाए जसप्रीत बुमराह, ऑप्शन ए सही होगा। और आज की क्विज का सवाल है, हाल ही में एक्सिस बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, option A Ravikant Jain, option B Rajiv Srivastava, option C Amitabh Chaudhary या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर आता है तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाइए और इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और लाइक करने के बाद अपने किसी फेसबुक या व्हाट्सएप के एजुकेशनल ग्रुप में इसको शेयर जरूर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे फेसबुक पेज को ज्वाइन नहीं किया है तो आप फेसबुक पर सर्च कीजिए the GS platform और आप हमारे फेसबुक पेज को वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। और सभी पीडीएफ को एक साथ डाउनलोड करने के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को जरूर ज्वाइन कीजिए। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपने अभी अभी तक संपूर्ण दिसंबर की टॉप फिफ्टी करंट अफेयर की वीडियो नहीं देखी है तो इन स्क्रीन में येलो कलर की आपको दिख रही होगी, इस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को जरूर देखिए, आपको बहुत ही बेनिफिट होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।